आज की यूग में लगबख सभी लोग अपने आपको एक दूसरे से अलग दिखाने की कोशिश करते हैं ऐसे कई लोग हैं जिनकी सोच, उनके काम करने के तौर तरीके, उनके नई-ई-डियाज दूसरों से अलग बनाते हैं और मुझे लगता है ऐसा होना भी चाहिए क्योंकि कही न कहीं ऐसा होने से लोग एक दूसरे से प्रेवित होकर कुछ नया करने की कोशिश करते हैं और इसे वो अपने जीवन में आगे बढ़ते हैं और इसके साथ साथ देश को भी विकास के रहा पर ले जाते हैं आज हम आपको इनी लोगों में से एक ऐसे शक्स के बारे बताने वाले हैं जिसके काम करने के तरीके से काफी लोग इंप्रेस हुए हैं अगर आप उस इनसान के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो के अंतक बने रहे हैं नमस्कार मैं दिव्वे और आप देख रहे हैं वोकल लिफ्जी हम बात कर रहे हैं चिन्नई के एक शक्स के बारे में जो पेशे से आटो चालक हैं लेकिन इनके कमाने का तरीका सभी लोगों को परभावित कर दिया है अब आप यह जानने के इच्छुक होंगे कि आखिर या आदमी का पैसा कमाने का मैथट क्या है जिससे हर कोई जानना चाहता है तो आपको इसके बारे में डिटेल से बताने से पहले हम आपसे एक सवाल पोस्ते हैं वह सवाल यह है कि क्या आप कभी ऐसे आटो में सफर किये हैं जिसमें आपको अकबार, फ्रीज, कूलर, वाइफा, टैबलेट, आइपेड, प्रो, आदी की सुविधा दी गई हो उमीद करते हैं कि आपका जवाब नहीं होगा क्योंकि यह सभी सुविधा आप ट्रेन, बस, जहाज में तो देखे होंगे लेकिन शायद ही कभी यह सारी सुविधा आपको आटो में देखने को मिला होगा लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी, यह सारी इस फैसिलिटी आपको इस चन्नई के अन्ना ओर्टो वालों में जरूर देखने को मिलेगा इस अन्ना ओर्टो वाले से ऐसे सुविधा देने के पीछे का मकसद के बारे में पूछा गया तो उनका कहना है कि ग्राहक हमारे लिए भगवान की रूप में होते हैं और मैं उनकों सभी तरह के सुख सुविधा देना चाहता हूँ उन्होंने यभी कहा कि इससे हमें एक और फैदा यह होता है कि ग्राहक आटो के ऐसी फैसलिटी को देखकर हमारे तरफ अकरसित होते हैं जिसे हमारी कमाई जादा होती है तो देखा आपने आटो चालक की सूजबूज ने कैसे उसे औरों से अलग कर दिया अगर आप भी अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं तो दूसरों के लाइफ से कॉपी पेस्ट करने के बजाए अपने लाइफ का पैरागराफ खुद लिखे तभी जाकर आप भीड से हट कर कुछ अलग कर पाएंगे आज के वोकल लीज में इतना ही ऐसी तमाव छोटी बड़ी खबर देखेंगे बने गई हमारे साथ धन्यवाद